Hello guys, welcome back to another video. I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन कंटिन्यू अच्छी चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है SSC CGL 2023 का जो टीयर वन का एग्ज़ाम है 14 जुलाई से 27 जुलाई के बीच में कंडक्ट किया जा रहा है और 14 जुलाई में टोटल चार शिफ्ट हुई है। चार शिफ्ट हुई है और इसका जो पेपर है लगभग सेम ही आ रहा है। जो जो फॉर्मेट है वो पहला हो चाहे दूसरा शिफ्ट हो, तीसरा, चौथा, सब में थोड़ा बहुत ही डिफरेंस है। तो कंपेयर करेंगे कि प्रीवियस जो ईयर में पेपर आया और इस अब जो आ रहा है पेपर इसमें क्या डिफरेंस है, क्या डिफ़िकल्टी आ रही है और जो इसका SAFE SCORE होगा वो क्या रह सकता है। आपको पता है मेंस भी अब तुरंत ही हो जाता है, 45 डेज़ के अंदर आपका मेंस भी हो जाएगा। तो अभी से आपको प्रिपेयर करनी पड़ेगी तभी मेंस निकलेगा। सो एग्ज़ाम रिव्यू और SAFE SCORE के बारे में देखेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, एग्ज़ाम से रिलेटेड सभी अपडेट आपको मिलने लगेगी। सो गाइस, जो 14 जुलाई में सारे शिफ्टों की बात करें और पहले से कंपेयर करें तो इस बार का जो पेपर है पहले से डिफ़िकल्ट आ रहा है। जो प्रीवियस ईयर में हुआ था, तो जो 2022 में टीयर वन हुआ था उससे डिफ़िकल्ट है, काफ़ी डिफ़िकल्ट है। और जो इसमें टोटल अटेंडेंस है इस बार काफ़ी कम रहेगी, लगभग 30 से 35 परसेंट ही रहेगी। और मॉर्निंग शिफ्ट में तो और भी कम रहेगी, लगभग 25 परसेंट। इसका रीज़न है क्योंकि एनसीआर रीजन में और आपको पता है हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में अभी क्या है, बाढ़ की स्थिति बनी हुई है, ऊपर से कावड़ चल रहा है, तो आपको पता है अटेंडेंस बहुत ही कम जा रही है। कल के दिन अगर बात करूँ पहले शिफ्ट में तो लगभग बावन शिफ्ट सीट में लगभग पंद्रह स्टूडेंट के आसपास थी और टोटल वहाँ पे एक सौ पाँच के लगभग सीट थी और बत्तीस स्टूडेंट से भी कम थे। जहाँ तक मैंने काउंट किया था पच्चीस थे, उसके बाद थोड़े बहुत आए होंगे लेकिन पच्चीस से ज़्यादा नहीं थे। और ये मॉर्निंग शिफ्ट का बता रहा हूँ क्योंकि अभी ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम बहुत ही बेकार है, काफ़ी वेट करना पड़ रहा है तब आपको बस मिलेगी। और इसके बाद पानी हर जगह है तो रास्ता डाइवर्ट करके ले जा रहे हैं, टाइम वेस्ट हो रहा है और बहुत से स्टूडेंट का पेपर छूट भी जा रहा है। अच्छा, आप कमेंट में, में ज़रूर बताना कि जो टोटल अटेंडेंस थी जिस शिफ्ट में आपने एग्ज़ाम दिया कितनी थी, ताकि एक थोड़ा और भी अच्छी तरह आइडिया लग जाए। कमेंट में आप ज़रूर अटेंडेंस बताना और आपको जाने में एग्ज़ाम सेंटर में क्या क्या डिफ़िकल्टी हुई, ठीक है, ये दो चीज़ें आप बताना ताकि लोगों को भी पता चल सके और थोड़ा एक्सपीरियंस भी मिले अगले शिफ्ट में जिसका एग्ज़ाम है, और इसके बेस पे वो थोड़ा अच्छी तरह तैयारी करके जाएं। तो अगर हम सबसे पहले रीजनिंग की बात करते हैं, रीजनिंग में ठीक है, कुछ क्वेश्चन इसमें इजी हैं, ज़्यादातर इजी हैं और मॉडरेट हैं, और चार से पाँच क्वेश्चन आपको थोड़े डिफ़िकल्ट मिल जाएंगे, ट्रिकी मिल जाएंगे। जो अगर एवरेज की बात करें इजी टू मॉडरेट ही है, ठीक है, पहले से थोड़ा सा अच्छा पेपर बना रहे हैं रीजनिंग का भी, और इसके बाद अगर इंग्लिश की बात करें, इंग्लिश ठीक है, पहले जैसे है, तो इंग्लिश में आप अच्छी तरह कर सकते हो, बस आपको रिवाइज़ करके जाना है। एक्टिव वाइज पैसिव वाइज आया था कल के दिन, डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं आया था। क्लोज टेस्ट आ रहा है, idiom phrases, one word substitution, idiom और जो एंटोनियम है, सोनेनियम है, ये सारी चीज़ें आप करके जाना, ठीक आ रहा है पेपर, आप आसानी से कर लोगे। इसके बाद मैथ की बात करें, मैथ थोड़ी सी कैलकुलेटिव आ रही है, ठीक है। आप टीचर से सुनोगे कहेंगे ईजी है, लेकिन जब आप एक्चुअल में एग्जाम दे के आओगे तो पता चलेगा कि इसमें कुछ क्वेश्चन ईजी हैं, ज़्यादातर इसमें मॉडरेट है। मॉडरेट क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि आपको कैलकुलेशन करना पड़ता है और टाइम आपका काफ़ी इसमें खर्च हो जाता है, और कुछ क्वेश्चन हार्ड भी हैं इसमें, छः पाँच से छः क्वेश्चन इसमें हार्ड भी आ रहे हैं, ठीक है। तो मैथ का ये फॉर्मेट है, पहले से अच्छा आ रहा है इस बार। कमेंट में ज़रूर बताना कि आपने कितने अटैम्प्ट करे और पेपर आपका कैसा रहा। अगर प्रीवियस ईयर से कंपेयर करें तो लगभग 75% स्टूडेंट वही हैं जिसने 2022 में टीयर वन दिया है, तो उनका एक्सपीरियंस आप ले सकते हो कमेंट में, ठीक है। अगर इसके बाद अगर हम जीएस की बात करें, जीएस का जो लेवल है वो डिफ़िकल्ट है, मॉडरेट भी नहीं है, डिफ़िकल्ट है, पहले से काफ़ी डिफ़िकल्ट आ रहा है। और जो फिजिक्स वगैरह में भी है काफ़ी घुमा के चीज़ें पूछ रहे हैं, ठीक है। तो आप रिवाइज़ कर लेना, अभी तक जितना आप किया है उतना ही रिवाइज कर लो अच्छी तरह। कुछ क्वेश्चन आपको मिल भी जाएंगे। आर्ट एंड कल्चर हो गया, डांस का हो गया, म्यूजिक एंड इंस्ट्रूमेंट हो गया, ये चीज़ें आप अच्छी तरह करके जाना वहाँ पे, ठीक है। तो जीएस का डिफ़िकल्ट है, कोशिश करना आप एक्यूरेसी बना के रखना। अगर आप 12 से 15 भी कर लेते हो और एक्यूरेसी आपकी अच्छी है तो अच्छा अटैम्प्ट माना जाएगा, लेकिन आप गैस मत करना, आपको पता है गलत हो जाता है। इसलिए अगर आपने 12 से 15 कर दिया है और आगे नहीं आता है तो अगले जो सेक्शन है उसे अटैम्प्ट करना, रीजनिंग में कुछ छूट छूट गया है तो उसे अच्छी तरह देखना। अब बात करते हैं SSC CGL 2023 का टीयर वन का SAFE SCORE क्या रह सकता है, यानी कि EXPECTED CUT OFF कितनी रह सकती है। जैसा कि आपको पता है SSC CGL 2022 में काफ़ी अच्छी वैकेंसी थी, 36,000 प्लस वैकेंसी थी, इसलिए जो जर्नल हैं और ओबीसी के कैंडिडेट हैं उनका कट ऑफ 115 के आसपास गया था। लेकिन इस बार क्या है, पेपर डिफ़िकल्ट है तो थोड़ा सा बेनिफिट आपको मिलेगा कट ऑफ में, लेकिन आपको पता है वैकेंसी लगभग अभी 8000 है और ये वैकेंसी इंक्रीज़ होकर ज़्यादा से ज़्यादा 14 से 15 हज़ार ही जाएगी, क्योंकि जो 2022 में पोर्टल असिस्टेंट और सोर्टिंग असिस्टेंट की वैकेंसी है काफ़ी वैकेंट रहेगी, तो ये इंक्रीज़ होके चली जाएगी 14 से 15 हज़ार। और कट ऑफ की बात करें, इस बार जर्नल और ओबीसी का लगभग सेम जाता है, लेकिन इस बार पिछली बार तो बिल्कुल ही सेम गया था, लेकिन इस बार आपको पाँच से छः नंबर का डिफरेंस देखने को मिलेगा। अगर इनके कट ऑफ की बात करें, अगर आपने 120 क्वेश्चन मतलब 120 नंबर अभी आपके बनने हैं तो बिल्कुल आप अपने मेंस की तैयारी चालू कर दें, ठीक है।
और अच्छी तरह प्रिपेयर करें, क्योंकि और भी एग्ज़ाम है, सी एच एस एल है, एम टी एस है, अगर आप सी पी ओ का देते हो वो भी एग्ज़ाम है। तो अगर 120 नंबर आ रहे हैं तो मेंस की तैयारी ज़रूर करें। और ओ बी सी और इससे नीचे थोड़ा सा 10 से 15 नंबर का डिफरेंस रहता है एस सी एस टी में, ठीक है। तो यानी कि 100 के आसपास आ रहे हैं आपके। पिछली बार तो लगभग 87 गई थी एस सी की कट ऑफ। अगर आपके 100 के आसपास आ रहे हैं तो आप मेंस की तैयारी ज़रूर करना। तो ये SAFE SCORE है। इसके बाद अगर हम सी एच एस एल की बात करें, S S C C H S L 2023 का जो टीयर वन एग्ज़ाम है उसकी भी डेट, जो एग्ज़ाम की डेट है लगभग 18 दिन ही आप पे बचे हैं, 18 दिन से कम का टाइम है। मैं आपको बता भी देता हूँ कि उसका एग्ज़ाम कब होगा। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो ये combined higher secondary level examination 2023 की जो डेट है वो 2 अगस्त से 22 अगस्त के बीच में कंडक्ट किया जाएगा, यानी कि आज से 18 दिन ही बचा है। तो इसका भी आपको तैयारी करना है। और इसमें तो वैकेंसी लगभग अभी 1600 के आसपास है, तो पहले से भी कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। इस बार देखना आप 160 के आसपास जाएगी कट ऑफ, अगर ऐसा ही पेपर आता रहा। इसके बाद आपका एम टी एस का भी एग्ज़ाम है 1 9 से 29 9 के बीच में है। इसके बाद सी पी ओ का एग्ज़ाम है 3 10 से 3, तो बैक टू बैक एग्ज़ाम है, आप पे टाइम नहीं है, तो प्रिपेयर करते रहना। बाकी कुछ भी अपडेट है तो, तो मैं आपको बताऊंगा। कमेंट में कुछ डाउट है तो पूछ लेना या इंस्टाग्राम पे भी पूछ लेना। सो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you guys. Channel को आप सब्सक्राइब कर सकते हो, एग्ज़ाम से रिलेटेड सभी अपडेट मिलेगी।